क्योंकि उपनिषद है, शिष्य, गुरु शिष्य को दे सकता है ये ज्ञान। तो भगवान अभी अर्जुन को थोड़ा वार्म अप कर रहे हैं कि अर्जुन, ये तुम्हें शोभा नहीं देता, तुम ऐसा कर्म जो है मत करो। क्लैब्यम असमगम पार्थ, ये तुम्हें शोभा नहीं देता, ये इतनी छोटी छोटी बातें हैं, क्षुद्र, इस क्षुद्रता का त्याग कर दो, क्योंकि छोटी सोच रख के जीवन में बड़े नहीं बना जा सकता। और अर्जुन सोच रहे हैं मैं इसलिए इस कर्म को नहीं कर रहा क्योंकि मैं अहिंसा में जीना चाहता हूं, मैं क्यों मारूं अपनों को। क्योंकि उसके बाद अर्जुन ठीक यही बोलते हैं, अर्जुन उवाच कथम भीष्मम अहम संख्ये द्रोणम च मधुसूदन इषुभिः प्रतिस्यामि पूजर्हार्वरिसूदन। हे कृष्ण, हे मधुसूदन, हे केशव, मैं कैसे इन पर बाण चलाऊं? मेरे सामने द्रोणाचार्य खड़े हैं मेरे गुरुवर, मेरे सामने भीष्म पितामह खड़े हैं जो हमारे कुल श्रेष्ठ हैं। आप कह रहे हो उठो युद्ध करो, इनको मार डालो, ये कहां का न्याय हुआ? कैसे मैं अपनों पर बाण चला दूं? मुझे तो इसमें कुछ युक्ति नहीं दिख रही। ये तो पूजा के अधिकारी हैं, पूजा हर परिसूदन, इनकी तो पूजा होनी चाहिए। आप कह रहे हो कि इन पर बाण चला दो। कहते हैं जब नेपोलियन मॉस्को पर जब उसने धावा बोला रशिया में, रूस में, तो वहां के जो जनरल थे उस समय, उन्होंने नेपोलियन को बोला कि तुम निश्चित रूप से हार जाओगे नेपोलियन, क्योंकि तुम्हारे और हमारे युद्ध में एक मूल अंतर है। तुम लड़ रहे हो पैसे के लिए, हम लड़ रहे हैं यश के लिए, हम लड़ रहे हैं कीर्ति के लिए, यश के लिए। तो नेपोलियन एक बहुत ही सफल वो एक मिलिट्री, एक राजा हुआ, मिलिट्री का वो person who actually ruled the world later on that region. तो नेपोलियन ने बोला हाँ, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, हम सभी उसी के लिए लड़ते हैं जो हमारे पास नहीं है। तुम्हारे पास यश नहीं है, तुम यश के लिए लड़ रहे हो, मैं यशस्वी हूं पहले से ही, मुझे यश के लिए लड़ने की आवश्यकता ही नहीं, मुझे तो धन का संचय करना है ताकि मैं अपनी संपदा का विस्तार कर सकूं। और जीवन में मनुष्य हमेशा उस चीज के लिए लड़ता है जिसकी उसको कमी महसूस होती है।
जिस चीज से वो संतुष्ट है उस चीज के लिए कभी नहीं लड़ेगा। जिस वस्तु की उसको कमी महसूस होती है हमेशा उसके लिए लड़ता है। It's very simple at the end of the day. मनुष्य उसी के लिए लड़ता है जिसकी उसको कमी महसूस हो रही है। अब अर्जुन जो हैं सदा श्री कृष्ण की छत्र छाया में रहे, तो उनको किसी चीज की कमी महसूस हुई ही नहीं। कभी गुरु द्रोणाचार्य ने उनको बचा लिया, तो कभी कृष्ण ने बचा लिया, कभी कुंती ने बचा लिया, तो कभी भीष्म पितामह ने बचा लिया, कभी युधिष्ठिर ने बचा लिया, तो कभी द्रौपदी ने बचा लिया, कभी इंद्र ने बचा लिया। जन्म कुंडली देखनी पड़ेगी अर्जुन की, बचता ही चला गया व्यक्ति। तो अर्जुन लड़ना नहीं चाहते, वो सोच रहे हैं मैं इसलिए नहीं लड़ूँगा क्योंकि अहिं-, क्योंकि ये हिंसा का मार्ग है, मैं अहिंसा में रहना चाहता हूं। जबकि कृष्ण ऐसा कह रहे हैं ये मूर्खता कर रहे हो तुम, अपने कायरता को छुपाने के लिए ये कारण ढूंढ लिया है। तो इसलिए इस छोटे उसका त्याग करो। अर्जुन ने कहा कैसे इन पर बाण चलाऊं? गुरुन हत्वा ही महानुभावम श्रेयम भोक्तुम भैक्षमपि लोके हत्वार्थ कामास्तु गुरुनिय भुंजनीय भोगान हृदय प्रतिग्धान। हे भगवान, अभी तक वैसे उन्होंने भगवान नहीं बोला है कृष्ण को। हे कृष्ण, गुरुओं की हत्या करके कैसे मैं जी सकूँगा? इससे तो कहीं अच्छा है कि मैं भिक्षा का पात्र लेकर भिक्षाटन से अपने जीवन को व्यतीत कर लूँ, बजाय इसे कि रुधिर प्रतिग्धान अपने हाथों से उनके रक्त को सने हुए, उनके रक्त से सने हुए अपने हाथों से इस जीवन के सुखों को भोगूं, अच्छे पदार्थों का उपभोग करूँ। इससे तो कहीं श्रेष्ठ है कि मैं एक भिक्षा का पात्र लेकर उससे अपना जीवन निर्वाह कर लूँ। क्योंकि अर्जुन बहुत दुखी हैं, करना चाहते हैं जो भगवान कह रहे हैं, परंतु यही तो कंडीशनिंग होती है मन की, कि मनुष्य कहते हैं ये दो तीन चीजें कर सकता हूँ, ये एक तो नहीं कर सकता। एक समर्पण की कमी कहाँ पता चलती है? जो जिसमें मन रमता है उसको कर लिया तो उसमें क्या बड़ी बात है, वो तो सभी करते हैं। फिर चाहे वो गुरु ने कहा, चाहे नहीं कहा, चाहे किसी शिक्षक ने कहा या माता-पिता ने कहा या अंतःकरण की आत्मा ने कहा। समर्पण तो वो होता है जो हम नहीं करना चाहते पर हम जानते हैं हमारे लिए शायद ये उचित है, उसको हम कर पाए।
वो समर्पण हुआ ना। तो भगवान ने तो अर्जुन को बोला युद्ध कर लो, सबसे पहले यही बोल दिया, तस्मादुत्तिष्ठ, कि उठो अर्जुन, युद्धाय कृत निश्चय, थोड़ा आगे जाके बोला था, पर बोला कि उठ जाओ परंतप, ऐसे बैठो मत, ऐसे दुखी मत हो, ऐसे विषादग्रस्त मत हो। परंतु अर्जुन जो है उठ ना पाए। फिर भगवान ने बोला ये अनि-, ये अनार्य है, अकीर्तिकर है। फिर अर्जुन ने कहा पर मैं कैसे इन पर बाण चला दूं, कोई और होता तो मैं शायद मार देता, अपने गुरुओं को कैसे मारूं, ये मैं नहीं कर सकता। फिर नाच एतद् विद्मः, नाच एतद् विद्मः कतर्नो गिरियो यद्वा जयम यदि वानो जयशु यानेव हत्वा न जिजीविषामस्ते अवस्था प्रमुखे धृतराष्ट्र। हे कृष्ण, हम तो ये जानते भी नहीं कि हम जीतेंगे या नहीं, या हम ये जानते ही नहीं कि हमारे लिए जीतना श्रेयस्कर है या उनके हाथों मारे जाना अच्छा है, क्योंकि ये मेरे भाई नहीं हैं क्या? यदि मैं इनको मारता हूं, अपने भाइयों को मार के, प्रमुख धृतराष्ट्र, ये मेरे जो बंधु हैं, इनको मार के क्या राज्य का भोग जो है उचित होगा? इसलिए मुझे नहीं पता क्या करना है। कार्पण्य दोष उपत स्वाहा पृच्छामि त्वाम धर्म सम्मूढ़ चेता यत् श्रेय स्या निश्चितम ब्रूहे शिष्यस्ते हम शादी मा त्वाम प्रपन्नम। कि इसलिए मैं तो कृपन्न हो चुका हूं, कार्पण्य दोष में स्थित हो चुका हूं, दुविधा में हूं, मूढ़ हो चुका हूं, मुझे नहीं पता क्या करना है क्या नहीं। यह समर्पण से बिल्कुल पहली अवस्था होती है जब मनुष्य कहता है मुझे नहीं पता क्या करना है। मूर्खता होती है, मुझसे नहीं होता, मैं नहीं कर सकता। वो समर्पण नहीं है, वो आत्मसमर्पण हो गया। समर्पण है कि मुझे नहीं पता क्या करना है। दोनों में अंतर है ना, हथियार ही डाल देना अपने, और एक कहना नहीं पता किस रास्ते की ओर जाना है। तो एक बड़ी प्रसिद्ध कहानी आपने सुनी होगी, मैंने स्वामी राजेश्वरानंद जी के एक प्रवचन में सुनी थी कि एक जंगल में आग लग जाती है और एक वहां पर व्यक्ति अंधा होता है और दूसरा लंगड़ा होता है। अब लंगड़ा भाग नहीं सकता, आग लगी हुई है और जंगल की आग बहुत तीव्रता से लगती है। हमारे पुराणों में तो बहुत ही इस चीज का उल्लेख है, दावानल दावानल, जंगल की आग, जंगल की आग। और अंधा जो है वो वहीं भागे जा रहा है, उसको दिख नहीं रहा। तो लंगड़े ने कहा, अंधे को रुको, देखो अगर हम दोनों मिल जाएं तो काम हो सकता है।
मैं तुम्हारे कंधे पर आ जाता हूँ और मैं जिधर कहूँगा तुम उधर उधर चलते रहना। तो उन्होंने कहा है जो जवानी होती है वो अंधा होता, अंधी होती है, जो बुढ़ापा होता है वो लंगड़ा होता है, जो ऊर्जा है मनुष्य का पैशन होता है, राग, वो अंधा होता है, जो ज्ञान होता है वो लंगड़ा होता है, क्योंकि ज्ञान धीमे धीमे चलना चाहता है। जब दोनों का समावेश हो तो समर्पण हो सकता है। तो समर्पण से बिल्कुल पहले का जो एक अंतिम जो कदम होता है समर्पण की ओर, वो होता है कि मैंने अपने हाथ उठा दिए हैं, मुझे नहीं पता क्या उचित है, आप ही बताइए क्या उचित है।